वेलकम वेक तो मस्तिकुन का जादो गैन रादे रादे जश्री कृष्णा वैसे तो रोज ही भाके भी आ रही है और लेड़ो गोपाल जी की सेवा होती है लेकिन जनमास्टी में से ठीक 15 दिन पहले कुछ इस तरह का महाल हमारे घर का होता है और हम सब बैट कर भचन किरतन करते हैं बहुत आनंदाद है तो पहले तो काना जी और लेड़ो गोपाल जी क जो है श्रिंगार कर रही हुए मैं आज और पंदा दिन तक इस बार मैंने ठाना है कि मैं ही करूँगे सारा का सारा श्रिंगार जो हैं जुरूर कमेंट करके बहताना और जूले पर बैठ चूके हैं लेड़ो गोपाल जी काना जी और डेकॉरेशन जो है आप देख सकते हो म वैसे मुझे इतनी अच्छी डेकॉरेशन करनी आती नहीं है बट मैंने कोशिश किया यह माला जो है मम्मी ने अपने हाथों से बनाया है यह प्यारा सा माला कुछ फूल जो है घर के हैं कुछ फूल जो है बाहर से खरीद कर ले गया आई थी मैं मॉर्निंग में लडुकी दोस्तों माला जी आए नहीं तो काना काना जी पहना है और चोटा सा माला बन पाया ममी ने बनाया तो शंकरभगवान को भी जूला जूला आते हैं आप और हर्मान जी को पहन यह भजन आपने सुना ही होगा कि जुला जुल रहे हैं इस वाक्त और जुले का अनन्द ले रहे हैं और हम भी भजनकिरतन लगतार कर रहे हैं जो कि अपने आपने काफी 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 ज़्यादा मजा आरा है पिछले जन्मास्ट मीपर जब वरिंदावन गई थी मैं तब लेकर आई थी और जैसा मैंने इमेजिन किया था ना काना जी को ऐसे लगेंगे पहनने के बाद तो ठीक वैसे ही लग रहे है मेरे imagination से काफी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं देखने में तो दोस्तो नीचे के साइट भी फूल गुलाब के फूल जो है बिच्छाएं थे और उस पर काना जी को बिठाया है ये जो जूला है मम्मी लेकर आई है इस बार जन्मास्टमी पर तो इस पर बहुत बड़ा जूला जो है लिया है मम्मी ने और ये जो जूला पड़ा था में साड़े ग्यारो सोका पड़ा था और काफी ही अच्छा जूला जो है मम्मी लेकर आई हैं तो यहाँ पर जोरो शोरो से भजन किर्थन जो है कुछ इस परकार चल रहा है जो दोस्तों यहाँ पर जो है कम से कम मम्मी रोज की रोज जो जब हम बैठते हैं जिन मास्ट में से 15 दिन पहले तो मम्मी जो है ठीक 10 से 12 दस नहीं साथ या फिर 10 ये काउंटिंग है भजन की तो जिसमें की 5 एक जूला का भजन होता है जूला जूलाते वे काना जी की जो है भजन काते हैं और दो तीन जो है शिव जी के हनमान जी के माता रानी के तो टोटल मिलागे साथ साथ से दस हो जाए तो बहुत ही अच्छा तो यहाँ पर फूलो की वर्षा कर रही है रुपाली काना जी के उपर लड़ी गुपाल जी के उपर और साथ में भजन चल रहा है इस वक्त फूलो म मास्ट में से ठीक पंदर इतना मज़ा आता है और जन मास्ट में वाले दिन भी इतना मज़ा आता है कहना ही कह जन मास्ट में वाले दिन देखना काना जी का श्रिंगार इतना प्यारा लगेगा आपको और उस दिन श्रिंगार ममी अपने हाथ उसे करने वाली है तो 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 जो है चड़ा दिया है मैंने लास्ट में मम्मी ने याद दिलाए कि तुलसी तो तुने चड़ाया नहीं मैं तो तोड़के रखा हुआ था सो सुबह ही तुलसी तोड़कर मम्मी ने रख ली थी और कुछ भजन जो है इस प्रकार माता जी गा रही है सुनिये जरा सो दोस्तो काना जी को सजाने की कोशिश की है श्रिंगार करने की कोशिश की है मैंने तो कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा और दोस्तो कमेंट सेक्शन में अब तक जिन लोगों ने रादे रादे नहीं लिखा है तो रादे रादे जरूर लेक डालना और चन्द मास्ट मे वाला व्लोग देखना मत भूलना देखना जरूर आप आपको बहुत-बहुत-बहुत मजा आएगा दोस्तों सो दोस्तों मस्तिकुइनका जादू चैनल को अब तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथी बेल नॉटिकेशन ओल पर भी जरूर प्रेस कर लेना